नमस्कार सिक्षार्तियों मैं कृष्ट कांद्रिपार्थी नियुएस के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम जिस विशेव चर्चा करेंगे वह है मात्र भासा छित्री भासा और मानक भासा आज हमारे साथ हैं बर्दबान महावीर मुक्त विश्विद्य जैसा अलाय कोटा के सहयक आचार डॉक्टर पतंजली मिश्रा मिश्रा जी का मैं स्वागत करता हूं और मैं चाहूंगा कि मात्र भासा च्छेत्री भासा यो मानक भासा जो भासा की विभिन रूप हैं जो सब्दा वली प्रियोग की जाती है वहां साके विभिन रूपों के लिए उन पर मिश्रा जी से आगरे करूंगा कि वह विश्तरत जानकारी हमारे सिक्षार्थियों को प्रतान करें डग सबसे पहले तो आपको बहुत-बहुत धन्यवाद और आभार कि आपने मेरा परिशे दिया जैसा कि हम लोग ठीक तरीके से जानते हैं कि भाशा के विभ पूर्ण हो गया है चुकि सामान्य बोल्चाल में दस्तावेजों में और कक्षा कक्ष की परिस्थितियों में इन ही तीन प्रकार के भाशाओं का प्रियोग ज्यादा हो रहा है लेकिन एक-एक करके इनका विश्लेशन करने से पहले हम यहाँ जानने और समझने की कोशिश क करेंगे कि भाशा का संप्रत्य क्या है भाशा क्या है जिससे कि भाशा को समझने के बाद फिर हम एक-एक को विश्लेशित करेंगे और उसके संप्रत्य और उसके कॉंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे तो भाशा का जब प्रशन उठता है तो हम ठीक तरीके से हैं जान होता है और मनुश्यों की भाषा में विकास के साथ व्याकरण, प्रतीक, सुव्यवस्थित प्रणाली और सारो भाव मिक्ता चार गुण जो हैं वो प्रमुक रूप से उभर कर सामने आते हैं एक बोली भाषा का जब रूप ले लेती है तो निश्यत रूप से उसका कोई न क कोई व्याकरण होगा, वह किसी ने किसी प्रतीक के माध्यम से समझाई जाएगी बताई जाएगी और उसका एक स्टरक्चरडょड़ सिस्टम होगा, एक सुव्यवस्थित प्रणाली होगी और उसमें एक युनिवर्सल अपील होगा, जो की परिवर्तित नहीं होगा तो यह प्रतीकों के रूप में देखने की प्रवर्ति की वाचिक प्रस्तोती है। इसका मतलब यह है कि primarily वह भाशा जो भी हमारे आसपास की घटना घटना क्रम है। उनको प्रतीकों के रूप में व्यवस्थित तरीके से सामने रखने की प्रणाली को ही भाशा का नाम दिया गया। जब हम आगे बढ़ते हैं तो यहां पाते हैं कि एक भाशा तो है ही और इसी भाशा के सारे बहु भाशावाद जो है एक्जिस्टिंस में आता है। एक महतपुन विद्वान हुए है कोक उन्होंने एक जगर चर्चा की है कि बहु भाशावाद जो है एक और सामान्य अपवाद के बजाए प्रतेक सामान इंसान के लिए उपलब्ध प्राकर्पिक शमता है। इसका मतलब यह है कि भाशा अर्ण करने के ख्षमता जो है वो नाचूरल है, वो सीखी जा सकती है, वो लर्ण बिहेवियर है और उपयूक तवाता वर्ण को देखते हुए दो भाशाएं उतनी ही सामान्य है जितने की दो फेफडे, जितने की जो दो किड्निया, हमारे शरी में आगे बढ़ते हैं जब तो हम यहाँ पाते हैं कि मात्रिभाशा, ख्षेत्रिय भाशा एवा मानक भाशा भी बहु भाशावाद से प्रेरित है और यह बात जो है NCF 2000 बड़ी मजबूती के साथ हमारे सामने रखती है, वो कहती है कि यही बहु भाशावाद की प्रेना से मात्रिभाशा और ख्षेत्रिय भाशा के स्वरुमान्य स्वरूप के रूप में मानक भाशा उभरकर आती है, तो एक तरीके से तीनों के बीच जो अंतर संबंध है, यह हमारे लिए जानना और समझना बहुत आवश्यक और ज़रूरी भी है द carditeil साब मैं चाहूँगा कि इसमें अंतर भी और संबंध भी दोनों पे आप चर्चा करें, और ऐक एक करके बताएं मात्रभाशा किसे कहते हों चित्रिभाशा किसे कहते हैं और मानक भाशा किसे कहते तो हमारे लिए यह जानना जरूरी हो जाता है कि मात्रि भाषा का संप्रत्य क्या है तो मात्रि भाषा का संप्रत्य बड़ा सहज और सरल है इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है लेकिन फिर भी जब हम घर की भाषा या घर की भाषाओं कई घर ऐसे भी हो सकते हैं जहां दो भाषा बोली जा रही है कुनबे की भाषा जो आसपास कुनबा शब्द इस्तेमाल होता है NCF 2005 में इसलिए मैंने उसके साथ छेड़ चार नहीं किया उसको कुनबा ही रखा है कुनबे की भाषा मतलब जहां वो रहता है उसके एक बड़ा कुनबा जो है बड़ा समोह जो है उसकी भाषा या आसपास पड़ोस की भाषा यह मात्री भाषा की अंतरगत आ जाती है जो बच्चा स्वाभाविक रूप से अपने घर और समाज के वातावर्न से ग्रहन करता है और वहीं सीखता है इसको सीखने के लिए उसे कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ता है इसका मतलब यह है कि मात्री भाषा जो है वो नाचूरल है किसी भी बच्चे के लिए और बच्चों में यह बात तो सर्वसिद्ध है न्सीएफ 2005 में या न्सीएफ टी 2009 में और तमाम दस्तावेजों में यह बात कही गई है कि बच्चों में भाषा की चमता जो है भाषा सीखने की चमता जो है वो जन्मजात होती है जिससे हम innate ability कहते हैं वो अपने आप वो भाषाएं सीखता है बस शर्त यह है कि उसके आसपास के परिवेश में उसके आसपास के समाज में वो भाषा बोली जा रही हो हम रोज मर्रा के अनुभाव से जानते हैं कि जादा तर बच्चे स्कूल की सिक्षा के शुरुवात से पहले ही भाषा की जटिलताओं और नियमों को आत्मसात कर पूर्ण भासिक शमता रखते हैं इसमें कोई ऐसी बताने लाइक चीज नहीं है लेकिन जब प्रैक्टिस में हम देखते हैं तो इससे बिलकुल इतर पाते हैं यह कुदाहरं से मैं इसको समझना चाहूंगा आप देखें कि जब कोई बच्चा स्कूल जाता है तो वह एक पूरी की पूरी भाषिक समझना के साथ स्कूल जाता है वह यहां बताप आने में सक्षम होता है कि मेरा नाम पतंजले मिश्रा है मैं कोटा राजस्थान से आता हूं तो आपके अंदर इतनी खशमता रही होगी कि आपने बताया हूगा कि मैं क्रिश्टकांत हूं हो यह घर का आपका जो नाम होगा वह अपने अध्यापक पूछा होगा आपसे किया आपका नाम क्या है आपने यहां बात बताई होगी इसका मतलब आप एक पूरी भाशा के साथ, एक पूरी भाशिक सरचना के साथ विद्याले में प्रवेश करते हैं. अब विद्याले की स्थिति देखी वैसे जो आप बता रहे हैं कि बच्चा अपनी भाशिक सरचना के साथ जाता है विद्याले में तो वैसे तो इस चीज को बरजित माना गया है लेकिन बहुत सारे निजी विद्यालियों में ये टैक्टिस है कि बच्चे का इंटरेव्यू लेते हैं जब उसके चर्चा करते हैं उसके सब्दावली और उसके भासा की च्छमता को परख के उसका इड्मिशन दिया जाता है इसी पर मैं आ रहा हूँ कि हमारे विद्यालियों में करते क्या हैं उस बच्चे के साथ मतलब बहुत दुर्भागे पूर्ण है ऐसा किया जाना लेकिन फिर भी जब एक बच्चा पूरी भाशा की सनचना के साथ जाता है उसके बाद उसको हम क्या बताते हैं का ख ग या फिर एक तो भाशा पूरी की पूरी सनचना उसको पता है कि किस तरीके से वर्ब का प्रयोग करना है उसे पता है कि किस तरीके से हल्पिंग वर्ब का प्रयोग करना है लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग भाशा को तोड़ तोड़ के इस तरीके से उस बच्चे के सामने रख पहले से ही दो या तीन भाशाओं में समझने और बोलने दोनों के क्षमता तो होती ही है अब हमारे आथुनिक विद्यालेओं को चाहिए कि इसके क्षमता को रिकगनाईज करें और उसके क्षमता को उसकी लर्निंग बिहैवियर को बढ़ाने के लिए उसके लर्निंग आउट हम देखते हैं कि किस तरीके से यह किया जाए किस प्रकार से यह किया जाए कि मात्रिभाशा जो है मजबूती से उसके अधिकम को प्रस्रे दे मजबूती से उसके अधिकम को बेहतर करें तो इसमें जब हम देखते हैं तो यह बात समझ में आती है कि अध्यापन कार्य जो है वहाँ कम से कम प्रात्मिक स्तर पर मात्री भाशा में ही किया जाए केहने का ताट पर है कि सिक्षक और विद्धियालेयों को यहाँ ध्यान में रखना चाहिए कि अधिकांस बच्चे ऐसे परिवेश से आते हैं जहां उनकी मात्रि भाषा के अतरिक्त अन्य किसी भाषा में सिक्षा दिया जाना बिल्कुल उद्देश से ही नजर आता है और क्योंकि इन बच्चों की अभिव्यक्ति का माध्यम तो स्थानिय बोली ही होती है अतह उनकी स्वयम की भाषा जिसे वे अपने परिवार, समुदाय या परिवेश से सीख कराए है में ही सिक्षन सर्वस्रिष्ट एवं प्रभावी हो सकता है और NCF 2005 पी इस बात को कहता है कि आसपास पडोज की भाषा में बच्चा जब सीखता है तो उसका आधिकम जादे प्रभावशाली, जादे टिकाउ होता है इसके अलावा जब हम देखते हैं तो यह बात समझ में आती है कि बालग की मात्रिभाषा उसके सिक्षा का आधार होती है और जितनी एनरजी वो दूसरी भाषा को सीख कर और उसमें समझने की योग्यता आरजित करता है वो थोड़ा बड़ा हो जाए तो यह योग्यता आरजित भी कर ले आसानी से जितनी energy वो उसमें लगाता है उससे बहतर है कि आप उसको मात्रिभाशा में सिक्षित करें और मात्रिभाशा सीखने समझने एवं ज्यान की प्राप्ती का बिलकुल सटीक माध्यम है मात्रिभाशा केवल संबात की नहीं अपे तो संस्क्रती एवं संस्कारों की संवाहिका भी होती है वह अपने घर के संस्कार वह अपने परिवार के संस्कार वह अपने समाज के संस्कार वह अपने देश के संस्कार यदि विदेश में है तो वो अपनी मात्रि भाशा में ही रखता है, मात्रि भाशा में ही सीखता है और मात्रि भाशा में ही समझता है उसको कोई दूसरी भाशा उसे आनंद नहीं दे सकती जितनी की मात्रि भाशा में वो आनंदित हो सकता है जब हम बच्चे के मात्रिभाशा को स्विकार नहीं करते हैं विद्याले में तो कहीं न करी हम बच्चे के आत्म संप्रत्य को कमजोर करते हैं जी, बिल्कुल आपने 100% सही बात कही है, कि यदि हम बच्चों के मात्रिभाषा को विशेसकर प्रात्मिक विद्यालेव में, यदि स्वीकार नहीं करते हैं, तो इसका सीधा सा मतलब है कि हम उसकी संस्कृति को, उसके संसकारों को और उसके संवादों को सिरे से नकार रहे हैं जो कि निश्चित रूप से एक अच्छा काम तो नहीं ही है मातरिभाशा बालक के लिए संपरेशण का सबसे सरल इवं समझ का बिलकुल आसान माध्यम होता है अब यह बाथ हमारे स्कूल कब तक समझेंगे या कब तक उनको यह बाथ समझ में आ जाएगी, यह एक महत्तुण बात होगी मात्रिभाशा के साथ क्या होता है कि अभिव्यक्ति में स्वाभा विक्ता होती है जो एक्स्प्रेशन है वो नाचूरल होता है आप याद करिए जब आप कन्योजी में बोलते होंगे तो आप कितना अपने आपको कमफरटिबल और अपने घर, परिवार, जमीन और मिट्टे से जड़ा हुआ पाते होंगे मैं जब भुजपूरी में बात करता हूँ तो मैं अपने मात्रिभाशा से, अपने गाउं से, अपने परिवेश से इतना जड़ा महसूस करता हूँ मात्रिभाशा में सब्दों को खोजना नहीं पड़ता है, अपने आप आज आते हैं मात्रिभाशा तो वैसे ही है कि नैचूरली वो बिल्कुल आती है उसके लिए आपको न शब्द खोजने की जरुरत है, न दिमाग पे जोड़ देने की जरुरत है तो ये मात्रिभाशा की ताकत है, और इससे यह बात सहज ही डॉक साब हम लोग समझ सकते हैं कि बालक कि सरजनात्मक शक्ति का विकास यदी करना है, जैसे आजकल क्रियेटिविटी कहते हैं चिंता भारत के सिक्षा विवस्था की यही है, कि हमारे यहां सिक्षा विवस्था में इससे हम इनुवेटिव लोग नहीं पैदा करते हैं तो इनोवेशन तो तभी होगा जब आपने मात्रिभाशा में शिक्षा दी है, जितने भी बड़े आविश्कार दुनिया में हुए हैं, आप कलपना करिये कि रविन्ना टैगोर ने यदि मात्रिभाशा में नहीं गीत आंजली के रशना की होती, तो शायद नोबल प्राइज भी उनके लिए मुश्किल होता, इसके अलावार जितने बड़े आविश्कार हुए हैं, वह हम मात्रिभाशा के बदावलत हुए हैं, चु VC मात्रिभाशा में सुचने के लिए, उसे किसी सहारे के जरुरत नहीं होती है, और मात्रिभाशा के इस्तेमाल से, उसका व्यक्ति जब हम विद्यालय या सिच्छक नई भासा को थोप देते हैं बच्चे पे तो उसका कहीं न कहीं भासा के साथ संघर्स बढ़ जाता है और विशा ग्यान कहीं न कहीं कम जब जाता है वो बहुत उचेत और सही शब्द है भासा तो आप जितनी बच्चा सीख ले उतना बढ़ी है लेकिन मात्री भासा की कीमत पर नहीं मात्री भासा को सैक्रिफाइस करके नहीं मात्री भासा का नुकसान करके नहीं अब इसमें हम देखते हैं कि हमारी संस्कृती सभ्यता को परि कार्य मात्रिभाशा से आसान हो जाता है और हमारे यहां हमारे देश के पूर्व रास्टरपती रहे हैं और बहुत मशहूर वैज्ञानिक रहे हैं डॉक्टर एपी जी अब्दुलकलाम शायद भारत वर्षन में बहुत से बच्चों के आदर्श होंगे और हम सब के हम सब उन यह बात उन्होंने धरम पेट कॉलेज नागपुर में जो है वहाँ पर एक भाशन के दौरान यह बात मजबूती से रखे थी तो यह मात्रिभाशा का संप्रत्य है और यह मात्रिभाशा की भूमिका है हमारे सिक्षण और अध्यन के पूरे के पूरे डिस्कोर्स में अब डौक्ट्र साब मैं जाना चाहूँगा कि छेत्रिभाशा का संप्रत्य क्या है और यह मात्रिभाशा से कैसे अलग है जी खेत्रिभाशा भी एक महत्वपूर्ण आयाम है भाशा के छेत्र में जिसे जानना और समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है वे भाशाएं जो है प्रत्येक राज्य के विविन्भागों में बौली जाती है भले ही उन्हें र्राजय द्वारा मान्यता दी गई हो या नहीं चेत्रिभाशा कहलाती है उसका मान्यता प्राप्त होने से कोई तातपर्यक नहीं है एक उधारण नहीं यदि तो बनारस और बिहार के कुछ छेत्रों में उतर प्रदेश पूर्वी उतर प्रदेश और बिहार के कुछ छेत्रों में भोजपूरी एक स्विकार्य भाषा के रूप में इस्तेमाल होती है सामान्य बाद चीत में भोजपूरी का इस्तेमाल लोग वहां करते हैं भोजपूरी को मान्यता हो ना हो इससे उसका कोई मतलब नहीं है कन्योजी हो गई या मैथली हो गई मगई हो गई इनको मानेता हो या नहों इससे कोई मतलब नहीं है लेकिन जब वह किसी राज्य के विशिस्ट भाग में या विभीन भाग में बोली जाती है तो उसको हम लोग शेत्रिय भाषा के संग्या से अभेद करते हैं और एक ही घर में रहने वाले दो लोगों की मात्रिभाषा अलग-अलग भी हो सकती है हो सकता है कि यदि कोई बच्चा है वो जादे समय तक बंगॉल में रहा हो और उसके घर में बंगॉली बोली जाती रही हो और वो जब कहीं राजस्थान में आ गया तो बच्चा हो सकता है कि बेंगॉली बोल रहा हो चोकि उसने घर के संस्कार है लेकिन यह कही घर में यदि दो लोग रह रहे हैं उनके खित्री भासा समानेते आलग नहीं होती है और इसमें समझने वाली यह बात है कि कई बार मात्री भाषा भी छेत्री भाषा हो सकती है यदि कोई एक छेत्र विशेश में रह रहा है और वहाँ पे एक बसष्ट भाषा का इस्तिमाल वो घर में कह रहा है और वही भाषा उस छेत्र में भोली भी जा रही है तो निश्चित रूप से मात्री भाषा भी कही जाएगी और निश्चित रूप से वह खेत्री भाषा भी कही जाएगी चुकि उस छेत्र विशेस में वह बोली जा रही है तो यह एक संबंद भी है उन दोनों के बीच और अंतर यह है कि उस छेत्र विशेश में उसका बोला जाना जरूरी है यह नहीं है कि केवल घर में बोली जा रही उस पूरे चैसर विशेस में उसका बोला जाना अवश्यक है जैसे कि मात्र में अथ्टरी भाषा से थोड़ा ये एरिया के हिसाब से थोड़ा सब बड़ा हो जाता है जादे लोगोद्वारा बोली जाती हो चैसर में किसी एक शित्र में बहुत सारी मात्री भाषाएं भी उपियोग में आती हुई देखी जा सकती है, यह को दाहर ले तो भारत के विभिन राज्यों एवं केंद्र शार्सित प्रदेशों की अपनी ख्षत्री भाषाएं हैं, जैसे राजस्थानी, राजस्थानी कई तरह की रा करके इसके मानक रूप हमको देखने को नहीं मिलता चुकि है, बोली के रूप में होती है, इसलिए यह च्छेत्र विशेश में बोली जाती है, इसके अलावा, ख्षेत्री भाषाओं में विशय संबंधी ज्ञान कम ही उपलब्द है, और यही कारण है कि शहरी और ग्रामे 2005 कह रहा है, जो कि भारत की सिक्षा विवस्था को दिसा नंद्रदेशित करने का एक महत्वपून दस्तावेज माना जाता है, यह दस्तावेज यह बात कह रहा है कि छेत्री भाषाओं में विशय संबंधी ज्ञान कम उपलब्द होता है, और इसी कारण से सहरी और ग्रामे कोशिश करते हैं, लेकिन वह खाई देखते हैं कि धीरे-धीरे बड़ी ही होती जाती है, वह भरी नहीं जा पाती है, यह एक छेत्री भाषा का संप्रत्य संक्षित रूप में आपके सामने है, यह मानक भाषा किसे कहेंगे, यह इस पर प्रकास डाली है, मात्री भाषा और खेत्री भाषा दो तरह की भाषाएं हो गई, अब प्रशनोटता है कि मानक भाषा क्या है, मानक भाषा को अंगल भाषा में standard language कहते हैं, और मानक भाषा किसी भाषा का वह विसस्ट रूप या प्रयुक्ति या भाषिका होती है, जो किसी समुदाय विशेश, राज्य या राष्ट्र में सर्वमान्य संपर्क भाषा का दर्जा प्राप्त हो और लोक संबाद में प्रचलित हो, इसके दो शर्त हैं, पहले शर्त तो हो गई, किसी समुदाय विशेश या राज्य या राष्ट्र में सर्वमान्य संपर्क भाषा का दर्जा उसे प्राप्त होना चाह अब लेते हैं आगे देखते हैं इसको कैसे इसको समझेंगे हम लोग किसी भी भाषा के मानकी करण हे तो आपचारिक व्याकरण, शब्द कोशों और अन्य भाषा वैज्ञानिक कृतियों का गठन वो प्रकाशन किया जाता है जाता है, तो मानक भाषा में जब हम आते हैं, तब जाके भाषा विज्ञान के चरचा करते हैं कोई मानक भाषा बहु केंड्री या एक केंड्री धोनों हो सकती है केंद्रिय जो से आंगला भाशा में हम लोग अलो घ्लॉरोसंत्रिक नौ प्लॉरोसेंट्रिक क्या टैंसर कर चैन्दरिय k стал चपा ये बहुत अंगला भाशा में हम लोग अधिकर्छा Canadianो रहते हैए उसर केंगे कि जिसके एक से एदिक माना कुरोप निर्धारित किए गये हों जिस भी भाषा के एक से अधिक रूप निर्धारत के हो जैसे अंग्रेजी अमेरिकन अंग्रेजी है नाम बिटिश अंग्रेजी है फ्रेंच फ्रेंच में भी इस्ट फ्रेंच वेस्ट फ्रेंच आता है पर्सियन लैंग्विज जो है उसके भी कई रूप देखने मे कर दो हो और जर्मन के भी भी कई वह केंड हैं मेखने सी जाथी है। रूसी भाषा यह केंडर अकनातली में ऐता है। उसका एक ही मानक रूप है और Japanese जो है जैपान में जो बूली जाती है उसका एक ही मानक रोप है मुझे लग रहा है यहAcस्पष्छ हो गया होगा कि बहुन केंद्रिय और एक केंद्रिय भाशा का क्या संप्रत्य है अब इसमें समझने वाली बात है कि कौन कौन से वो तत्व हैं जिसके आधार पे हम किसी भाषा को मानक भाषा करार दे सकते हैं कुछ तो criteria define टरना होगा जिसके आधार पे हम यह कहेंगे कि यह मानक भाषा है यह मानक भाषा नहीं है तो इस पे एक-एक करके हम लोग चर्चा करेंगे तो मानक भाषा के लिए चार प्रमुक अनिवारे तत्वा हैं पहला एतिहासिक्ता और दूसरा मानकी करण तीसरा जीवनतता और चोथा स्वायतता एक एक करके देखेंगे कि एतिहासिक्ता से क्या समस्ते हैं मानकी करण से क्या समस्ते हैं विवंतता से क्या समझते हम, स्वायतता से क्या समझते हम, तो मानक भाषा का गौरों मैं इतिहास वो विपुल साहित्य होना चाहिए, बहुत लिटरिचर लिखा गया हो और उसकी एक हिस्ट्री होनी चाहिए, जैसे, हम यदि हिंदी को एक मानक भाषा के रूप में यदि प्रक्रिया के तहट आज existence में आई है, जरूर संस्कृत से पाली, पाली से अब्रंस, अब्रंस से खड़ी हिंदी बोली, खड़ी हिंदी बोली से आज जो रूप हम, जैसे मानक हिंदी बोली, हिंदी भाषा कहते हैं, वो जैसे राज भाषा का दर्जा दिया गया है, वह र एतिहासे क्रम में इसका विकास हुआ है ठीक उसी तरीके से अंग्रेजी के साथ भी हुआ अंग्रेजी भी ग्रीक और लैटिन के स्थान पे धीरे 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 बेकन ने कहा कि ग्रीक और लैटिन जो है वो जादे दिन तक सर्वाइब करेंगी अंग्रेजी नहीं सर्व लेकन के समय पर तो अंग्रीजी एक नई भासा ती तक तो आ एक जी तो जाकोपियन है 1625 1649 कि इसक जगतों के जा सकती ती अंग्रीजी ननदीं हैं अंधराश्ट्री भाशा का दरजा एक तरीके से मिला हाला कि कई लोग इस पे अपती भी करते हैं चाहिए यह एक अनिवारे शर्थ है इसके आलावा जीवनतता जो है एक महतपूर्ण चीज है जीवनतता जरूर होनी चाहिए भाषा में जीवनतता से तात्पर है कि भाषा साहित्य के साथ-साथ विज्ञान दर्शन आदिक्षेत्रों में प्रियुक्त की गई हो तथान उस नवाचार किया जाना संभव समदों का गठ तरह के साथ जो है भाषा को जब आप एक तालाब बना देंगे तो तालाब सूख जाएगा लेकिन भाषा यदि नदी के रूप में रहेगी यदि भाषा समुद्र के रूप में रहेगी जहांसे विभिन प्रकार के नदी जो है विबिन रप्रकार के तालाब आके जहां मिलें तो वह भाषा जादे सर्वाइवल इसलिए देखें आप अंग्रेजी ने एक ट्रेंड जारी किया है कि अंग्रेजी में अन्य भाषा के शब्दों को सामिल किया जाता है और हिंदी भी इसमें कहीं पीछे नहीं है हिंदी भी अन्य भाषा के जो पुर्तगाली शब्द हैं जो अन्य भाषा के शब्द हैं उनको शामिल किये हुए हैं और अरबी फारसी और उसे जोड़े हुए सब्द हैं हिंदी भी और भारती भाषाव से भी हिंदी में सब्द लिये जा रहे हैं ये तो हमारी समधानिक नीती है नी थो स्वायत्ता, स्वायत्ता मत्लब आटोनुमी भाशा किसी अन्य भाशा पर आस्रित नहों एवं उसकी स्वतंत्र लिपी शब्दावली व्याकरण हो यह किसी भाशा कि तो इन चार पर भाशा खरी उतरेगी उसे हम मानत भाशा कहेंगी बहुत भाद धन्वाद मिश्रा जी आपने इतने सरल तरीके से भासा में जो विविन रूप है मातर भासा च्छेतरी भासा और मानक भासा को हमारे सामने रखा इसके लिए आपका मैं आभार व्यक्त करता हूं और आपको धन्वाद देता हूं धन्वाद नमस्कार